राजस्थान विधानसभा चुनाव के परिणाम की घोषणा के बाद से ही प्रदेश की सियासत में सवाल गूंजने लगा कि आखिर सीएम की कुर्सी किसे मिलेगी, यानी कौन होगा राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री। अब तक प्रदेश के सीएम उम्मीदवारों की लिस्ट में जिन दो बड़े चेहरों को मुख्यमंत्री पद सौंपे जाने की चर्चा थी, उनमें से एक Vasundhara Raje सिंधिया को केंद्रीय नेतृत्व ज्यादा महत्व नहीं देना चाहता है और बाबा बालकनाथ योगी का सांसदी से इस्तीफा ने इन चर्चाओं पर लगभग फुल स्टॉप लगा दिया है। सियासी गलियारों में चर्चा तो इस बात की भी है कि राजस्थान में बीजेपी अब नए चेहरे पर दाव लगाने पर विचार कर रही है। ऐसे में इस रिपोर्ट में जानते हैं कि आखिर Vasundhara Raje और बाबा बालकनाथ के सीएम रेस से बाहर होने की चर्चा क्यों हो रही है और अब कौन-कौन से दिग्गज हैं जो इस रेस में शामिल हैं। अब तक सीएम लिस्ट में किन नेताओं का नाम था शामिल? Vasundhara Raje सिंधिया, बाबा बालकनाथ, गजेंद्र सिंह शेखावत, दिया कुमारी, अश्विनी वैष्णव। बाबा बालकनाथ कैसे हुए लिस्ट से बाहर? बाबा बालकनाथ ने राजस्थान की तिजारा विधानसभा सीट से विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज की है। उनके इस सीट पर जीत हासिल करने के साथ ही कयास लगाया जाने लगा कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरह ही राजस्थान में मुख्यमंत्री की कुर्सी योगी बालकनाथ को सौंपी जाएगी। लेकिन राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के तिजारा से नवनिर्वाचित विधायक बाबा बालकनाथ का एक ट्वीट आया है। इस ट्वीट में उन्होंने संदेश दे दिया है कि वो मुख्यमंत्री की कुर्सी की रेस से बाहर हैं। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि पार्टी व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जनता जनार्दन ने पहली बार सांसद व विधायक बनाकर राष्ट्र सेवा का अवसर दिया। चुनाव परिणाम आने के बाद से मीडिया व सोशल मीडिया पर चल रही चर्चाओं को नजरअंदाज करें। मुझे अभी प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में अनुभव प्राप्त करना है। योगी बालकनाथ ने अपने ट्वीट से साफ कर दिया कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाए जाने की जितनी भी चर्चाएं चल रही हैं वो सिर्फ अफवाह ही हैं। Vasundhara Raje से क्यों नाराज है आलाकमान? राजस्थान में चुनाव परिणाम को आए पांच दिन बीत चुके हैं। इन पांच दिनों के दौरान मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए एक दर्जन से ज्यादा नेताओं के नाम सामने आ चुके हैं, लेकिन तस्वीर अब भी धुंधली ही नजर आ रही है। सीएम के तमाम नामों के बीच Vasundhara Raje सबसे बड़ा नाम है। राजस्थान की सियासत में Vasundhara कितना बड़ा चेहरा है ये तो पूरा देश जानता है। हालांकि Vasundhara ने पांच साल तक केंद्रीय नेतृत्व से लगभग दूरी बनाए रखने के बाद अब मुख्यमंत्री बनने के लिए दबाव बनाना शुरू किया है, जो केंद्रीय नेतृत्व को अच्छा नहीं लग रहा है। चुनाव परिणाम आने के बाद से ही Vasundhara Raje की सीएम दावेदारी के समर्थन में लगातार विधायक लामबंद होते नजर आए और इतना ही नहीं, उनके जयपुर के निवास में पिछले दिनों 50 से ज्यादा विधायकों ने पहुंचकर मुलाकात भी की थी। इस मुलाकात के बाद चर्चा हुई कि Vasundhara का ये शक्ति प्रदर्शन सीएम पोस्ट पर दावेदारी को लेकर है। इस बीच केंद्रीय आलाकमान ने 7 दिसंबर यानी गुरुवार को Vasundhara को दिल्ली बुलाया। दिल्ली पहुंचकर उनकी मुलाकात भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से हुई। इन दोनों के बीच करीब 80 मिनट तक बातचीत हुई। इस मुलाकात के बाद जब Vasundhara Raje वापस राजस्थान लौटी तो वो मुस्कुरा रही थीं। उन्होंने मीडिया या पत्रकारों के सामने कुछ भी नहीं कहा। क्या Vasundhara को मुख्यमंत्री नहीं बनाना चाहती बीजेपी? साल 2018 के विधानसभा चुनाव में पार्टी की हार के बाद से ही Vasundhara Raje ने केंद्रीय नेतृत्व के खिलाफ बगावती तेवर अपना लिया था। उस वक्त Vasundhara Raje को मनाने की तमाम कोशिशें हुई, उन्हें केंद्र में शामिल होने तक का ऑफर दिया गया, लेकिन वो नहीं मानी। उनके इस अड़ियल बर्ताव को देखते हुए केंद्रीय नेतृत्व ने अपने विश्वस्त चेहरों को राज्य में सेट करने की जुगत लगानी शुरू कर दी और इस बार चुनाव में कई सांसदों ने जीत भी दर्ज की है, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के काफी करीबी हैं। ऐसे में अगर Vasundhara को मुख्यमंत्री बनाया जाता है तो दिल्ली के ये नेता हमेशा राह में रोड़ा बने रहेंगे, जो सरकार के लिए मुश्किल होगा। Pressure Politics का दांव पड़ा उल्टा। इसके अलावा ऐसा दावा किया जा रहा है कि Vasundhara Raje के बेटे सांसद दुष्यंत सिंह ने चुनाव परिणाम के बाद अपने समर्थक विधायकों को रिसोर्ट में लेकर गए। उनका ऐसा कदम केंद्रीय नेतृत्व के बीच बहुत गलत संदेश पहुंचाने का एक और कारण बना। दरअसल किशनगंज विधायक ललित मीणा के पिता हेमराज मीणा ने हाल ही में इसका खुलासा किया। उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री Vasundhara Raje के बेटे और सांसद दुष्यंत सिंह ने बीते मंगलवार को कुछ विधायकों को Vasundhara Raje से मिलाने के लिए जयपुर लाए थे। उन्होंने बताया कि इस मुलाकात के दौरान उन्हें सीकर रोड के आपणो राजस्थान रिसोर्ट में ठहराया गया था। नए मुख्यमंत्री की तलाश के लिए राजनाथ की एंट्री। वर्तमान में राजस्थान के सीएम की रेस में दिया कुमार, राज्यवर्धन सिंह राठौर के अलावा ओम माथुर, अर्जुन राम मेघवाल, सीपी जोशी, गजेंद्र सिंह शेखावत और अश्विनी वैष्णव का नाम लिया जा रहा है। हालांकि यह देखना दिलचस्प होगा कि इन तीनों में से किसे सीएम की कुर्सी मिलेगी या फिर चौंकाने वाले फैसले लेने वाली पार्टी बीजेपी एक बार फिर कोई ऐसा फैसला लेती है जो सबको चौंका कर रख देगा। फिलहाल प्रदेश में मुख्यमंत्री पद को लेकर किसी भी तरह की सियासी घमासान को रोकने के लिए ही केंद्रीय नेतृत्व ने राजनाथ सिंह को पर्यवेक्षक बनाकर राजस्थान भेजा है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ राज्यसभा सांसद सरोज पांडे और राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े भी राजस्थान पहुंचे हैं। कितने सीटों पर मिली जीत? रविवार 3 दिसंबर की देर रात तक राजस्थान विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आ गए। इस चुनाव परिणाम के तहत प्रदेश की 115 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कमल खिल गया। 115 सीटों के साथ ही भारतीय जनता पार्टी ने इस चुनाव में बाजी मार ली। वहीं कांग्रेस की बात करें तो यहां कांग्रेस के हाथ केवल 69 सीट ही लगी। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस के कई प्रत्याशियों के खिलाफ बड़ी जीत दर्ज की है, तो कई प्रत्याशियों के बीच जीत का अंतर बहुत कम रहा है।